Welcome Amar sir YouTube channel पर आप सबों का स्वागत है। आज का वीडियो स्पेशल है, लर्न maths विदाउट स्ट्रेस। ये टॉपिक मैंने इसलिए चूज़ किया कि ज़्यादातर स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनको मैथमेटिक्स से डर लगता है और वो हमेशा प्रेशर में पढ़ाई करते हैं। चाहे आप मिडिल स्कूल के दौर में रहे हों, हाई स्कूल के दौर में रहे हों, कॉलेज के दौर में रहे हों या फिर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के दौर में रहे हों, हर जगह आपको ऐसा लगता है कि maths रटना पड़ता है, उसके फॉर्मूले रटने पड़ते हैं और इतना फार्मूला कैसे रटें। और चूंकि आप रटने का प्रयास करते हैं, यहीं से स्ट्रेस फील होता है। स्ट्रेस फील ना हो किसी भी लेवल पर, आज इस वीडियो का मकसद यही है। अगर आप बच्चे की बात करें, मैं सबों के बारे में बात करता हूँ, छोटे बच्चे की बात करें तो उसे सबसे पहले तो हम दबाव डालते हैं कि ऐसा ही करो। बच्चा बड़ा जिज्ञासु होता है, वो हमेशा पूछता है, बड़े नहीं पूछते, वो पूछता है क्यों, और हम अक्सर ही उसके क्यों का जवाब नहीं देते, बस करो करो करो। कितने दिनों तक बच्चा बात सुनेगा, सुनते सुनते उसकी जो जिज्ञासा है वो ख़त्म होने लगती है और बस वो लकीर के फ़कीर की तरह से maths को पढ़ने लगता है, कि दिलचस्पी ख़त्म हो जाती है। फॉर्मूले को ज़बरदस्ती हम रटा देते हैं। फॉर्मूले का फॉर्मेशन नेचुरल वे में जैसे बनता है वो बच्चे को नहीं बताते। यही बात हाई स्कूल लेवल में भी होती है। जब आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन करते हैं तो जो maths में जो चैप्टर्स हैं वो वही हैं जो हाई स्कूल लेवल में हैं, स्पेशली 9 एंड 10। आपको विश्वास नहीं होगा, 9 एंड 10 का जो कोर्स है ना, एग्जैक्टली फिट है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। उसको जिसने ठीक से पढ़ लिया उसे किसी कोचिंग की ज़रूरत नहीं। अभी स्टूडेंट्स में जो ये भागा भागी है maths को लेकर के कि पढ़ना है, कहता हूँ क्या पढ़ना है, जो 9 10 में है अगर आप उसको ठीक से पढ़ लेते तो आज दिक्कत ही नहीं होती। आज फिर मैं ये कहता हूँ कि जब आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन करते हैं तो क्लास 9 और 10 के बुक्स उठाइए, उनके maths बना जाइए, एग्ज़ाम में कोई दिक्कत नहीं होगी। असल में कॉम्पिटिटिव एग्जाम चाहता भी तो यही है, वो ये तो नहीं चाहता कि maths में ऑनर्स कर लीजिए, वो तो डिमांड करता है आर्ट का स्टूडेंट, साइंस का स्टूडेंट, कॉमर्स का स्टूडेंट, किसी भी डिसिप्लिन का स्टूडेंट आए और उसे एक मैथमेटिकल स्किल उसके अंदर होना चाहिए जो मैट्रिक में वो पढ़ चुका है, उसका प्रैक्टिकल यूज करने के लिए आना चाहिए। एग्जाम बोर्ड तो यही चाहता है। हम लोग उस बोर्ड के उस मोटिव को समझ नहीं पाते।
कैसे पढ़ेंगे? तो देखिए, पढ़ने के तरीके में जो फॉल्ट है शुरू से, बचपन से, वो ये है कि स्कूल में टीचर पढ़ाते हैं। जब वो पढ़ाते हैं तो सीधा एक्सरसाइज पर आ जाते हैं और एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को सॉल्व करना शुरू कर देते हैं। देखिए वो बुक किस तरह से बना है। सबसे पहले उसमें चैप्टर के बारे में लिखा हुआ रहता है कॉन्सेप्ट। जो चैप्टर है, अगर वो परसेंटेज चैप्टर है तो सबसे पहले बुक भी परसेंटेज को अच्छे से एग्जाम्पल लेकर के एक्सप्लेन करता है। What is percentage, what is its use, प्रतिशत क्या है, इसका महत्व क्या है, क्यों हम यूज करते हैं, ये पहले बताता है। और उसके बाद जो बताया गया है परसेंटेज में क्वेश्चंस के टाइप्स को सामने रखते हुए हर टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व किया हुआ रहता है, 8 9 10 ऐसा। और तब एक्सरसाइज शुरू होता है, वो जो बताया हुआ है कॉन्सेप्ट, एक्सप्लेनेशन और तब एक्सरसाइज। और तब जब आप एक्सरसाइज बनाने जाएंगे किसी की मदद तक की जरूरत नहीं। सेल्फ स्टडी से एक स्टूडेंट, हाई स्कूल और मिडिल स्कूल का स्टूडेंट इसको कर सकता है यदि हम करने के लिए प्रेरित करें। और ऐसा बहुत सारे स्टूडेंट करते हैं और वही बेहतर करते हैं। अब अगर टीचर चाहते हैं कि नहीं, वो अपने तरह से अलग ढंग से एक्सप्लेन करना चाहते हैं, तो यस, पहला चैप्टर, पहला जो क्लास होना चाहिए स्कूल में भी और यहाँ भी competitive exams में भी, वो ये कि परसेंटेज क्या है, बुक में लिखा है, चलिए आप एक्सप्लेन कीजिए, थोड़ा ज़्यादा समझ में आएगा जब कोई व्यक्ति एक्सप्लेन करता है। परसेंटेज क्या है, उसका यूज क्या है, वाई परसेंटेज, परसेंटेज निकालने की टेक्निक। देखिए, अगर आप ध्यान दीजिए किसी भी चैप्टर पर परसेंटेज पर, what is percentage जब हम बोलते हैं, एग्जाम्पल के लिए मैंने लिया तो 600 रुपीज है, अगर उसको हम 100 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करें तो ईच वन, प्रत्येक एक टुकड़ा 1% कहा जाता है। इसका शब्द का अर्थ है, वर्ड मीनिंग है परसेंटेज का, सौवां भाग, पर सेंट, पर 100 पार्ट, पर 6 रुपीज, 1 पीस, 1%, 600, 1% 6 रुपीज, उसका सौवां भाग एक ठो परसेंट हुआ 6 रुपया, दो ठो परसेंट 12 रुपया, तीन ठो परसेंट 18 रुपया, और बोले 50% तो सीधा आधा ना बोल दें 300 रुपया, that is fractional value.
ऐसे परसेंटेज को पहले एक्सप्लेन करना पड़ता है और जब एक्सप्लेनेशन हो गया तो फिर कोई भी क्वेश्चन उठाइए और उसके टाइप्स में उस थॉट का, उस कॉन्सेप्ट का एप्लीकेशन कीजिए, बच्चे को मज़ा आ जाए। दरअसल जब आप कोई चैप्टर पढ़ते हैं किसी भी लेवल पर, तो उस चैप्टर का अर्थ क्या है, मीनिंग क्या, यही मूल होता है। उस वर्ड के, चैप्टर के वर्ड मीनिंग को एक्सप्लोर कीजिए। जैसे परसेंटेज को मैंने एक्सप्लोर किया, जैसे एवरेज आप पढ़ते हैं तो एवरेज को एक्सप्लोर कीजिए, इंटरेस्ट पढ़ते हैं सिंपल एंड कंपाउंड, इंटरेस्ट को एक्सप्लोर कीजिए, टाइम एंड वर्क को एक्सप्लोर कीजिए, टाइम एंड डिस्टेंस को एक्सप्लोर कीजिए, चैप्टर दिखाई देने लगेगा। टेंशन कहाँ चला जाएगा पता तक न चलेगा। एवरेज बच्चा रटता रहता है, sum of items by number of items, sigma F X is equal to X bar into N. अरे पागल हो जाएगा आदमी, काहे सब करते हैं जी? अरे सबका पैसा बराबर बांट दे, कितना पड़ा? एक के पास फिफ्टीन रुपीज है, दूसरे के पास ट्वेंटी रुपीज है, तीसरे के पास ट्वेंटी फाइव रुपीज है, बांट दीजिए ना, ईच विल गेट ट्वेंटी। अगर हर एक को बराबर बांटे तो बीस रुपया पड़ा, यही एवरेज है। तीन लोगों को बांटे तो सम ट्वेंटी इंटू थ्री सिक्सटी हुआ कि नहीं? फॉर्मूला बोले काहे का, sum is equal to average into number. ये तो अपने आप रिजल्ट हो गया ना, याद हो गया ना। मैं एग्जाम्पल के लिए कह रहा हूं। तो एवरेज भी जब आप समझ जाते हैं तो मेरा जो डंडा गड्ढा कॉन्सेप्ट है वो क्या है? चैप्टर के कॉन्सेप्ट का ही एक्सप्लेनेशन है। जितना बड़ा डंडा उतना बड़ा गड्ढा। डंडे को तोड़ के गड्ढे को भर दीजिए, लेवल, दैट इज एवरेज। समुद्र के किनारे बालू में बच्चा खेलता है तो क्या करता है वो? खुदाई करता है, बालू को निकाल निकाल करके और बगल में टीला बना देता है। कुछ नहीं, उस टीले को तोड़ के फिर से डाल दीजिए, लेवल, दैट इज एवरेज। जितना बड़ा टीला उतना बड़ा खाई, नहीं तो लेवल होगा कैसे? दैट इज एवरेज। यही तो औसत है। इंटरेस्ट पढ़ते हैं आप, simple interest, compound interest, principal वही रहेगा, नहीं बदलेगा। हंड्रेड रुपीज पर वन ईयर में कितना इंटरेस्ट देंगे? Principal is constant and rate का मीनिंग, चैप्टर खत्म।
सिक्स परसेंट पर एनम के रेट से फाइव इयर्स में थर्टी परसेंट इंटरेस्ट मिला जी। छह सौ जमा किए थे, साठ रुपया दस परसेंट होता है, एक सौ अस्सी दे दीजिए ना। बताइए मुझे, बताइए, अगर आप पढ़ते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट, ना ना ना, आप समय पर पैसा नहीं देते हैं, नहीं दीजिएगा आपको हम देंगे नहीं वापस। माने एक हजार रुपया दिया था ना जी पिछले साल, इस साल चलिए एक हजार का दस परसेंट दे दीजिए आप, ग्यारह सौ रुपये दे दीजिए। नहीं देंगे, नहीं देंगे तो मैं ग्यारह सौ का लेंगे। क्यों? क्योंकि अगर आप दे देते तो वो एक सौ रुपया कहीं और हम लगाते तो दस परसेंट हमको मिलता है कि नहीं दस रुपया, बताइए तो। आप नहीं दीजिएगा तो दस रुपये का नुकसान है कि नहीं? अगर आपको मंजूर है कि यदि नहीं देते हैं तो वो, वो इंटरेस्ट भी प्रिंसिपल का पार्ट होगा, तब मैं आपको दूंगा। That is compound. Simple interest से ही कंपाउंड इंटरेस्ट पैदा होता है। Principal is constant, the case is simple. Principal changes, then the case is compound. आप टाइम एंड वर्क पढ़ते हैं, टाइम एंड वर्क में पहले जो पढ़ते थे प्रोपोर्शनल रिलेशन, अब इनवर्स प्रोपोर्शनल रिलेशन भी आ जाता है। पहले पढ़ते थे पाँच सौ रुपये पर सौ रुपये इंटरेस्ट मिला, पाँच सौ रुपया डबल हो जाए तो सौ रुपया डबल हो जाए। अब यहां पर आप ये भी पढ़ते हैं सौ आदमी दस दिन में काम करता है, दो सौ आदमी हो जाए तो क्या बीस दिन हो जाएगा? नहीं होगा, उल्टा इनवर्स, आदमी double time half, that is inverse relation. जब भी कोई टाइम एंड वर्क पढ़ने जाए उसे बता दें कि ये दो तरह के रिलेशन होते हैं और ये रिलेशन किस रूप में होते हैं? मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स के रूप में होते हैं, नॉट एडिटिव इनवर्स। मल्टीप्लिकेटिव का मतलब आदमी डबल टाइम हाफ, सौ के बजाय दो सौ आदमी आ जाए तो दस दिन के बजाय पांच दिन न लगे, इनवर्स। टू बाय वन आदमी हो जाए, वन बाय टू टाइम हो जाए। Proportional relation, inverse proportional relation को समझा दें और यूनिट वर्क मेथड क्या होता है ये समझा दें तो टाइम एंड वर्क कंप्लीट हो जाएगा कि नहीं बोलिए। फिर चाहे जैसा भी क्वेश्चन आए, आजकल बोला जाता है कि पैटर्न बदल रहा है और बहुत ज़्यादा वेरिएबल वाले क्वेश्चन आ रहे हैं। इतना मैंने सुना, समझाया, बच्चा मानने को तैयार नहीं, तब मैंने तय किया कि ठीक है मैं वेरिएबल वाले क्वेश्चन को पकड़ पकड़ के लाता हूं और दिखाता हूं और आपके सामने सीधा करता हूं। कहाँ है वेरिएबल वाला और क्या है बताइए।
एक व्यक्ति ने कुछ पैसा लगाया, बिजनेस शुरू किया। अभी क्या कह रहा है कि एक व्यक्ति ने एक्स रुपया लगाया, बिजनेस शुरू, एक्स देखते ही पसीना, एक्स क्यों आ गया, पहले से पांच आदमी बढ़ गए। पहले भी होता था कुछ नहीं, नहीं एक्स व्यक्ति काम कर रहे थे ना, बाद में एक्स प्लस फाइव व्यक्ति काम करने लगे। अरे यही तो है, पहले certain number of men can do a work in some days and five men were increased. ये क्या चीज है? हाँ, X men can do a work in ten days, now X plus five men can do the work. क्या है? यही ना वेरिएबल है। ये सर्टेन नंबर बोल दिया तो वेरिएबल नहीं है, और एक्स बोल दिया तो वेरिएबल है। असल में चैप्टर का जो मीनिंग है उसको एक्सप्लोर कीजिए। जितना ज़्यादा एक्सप्लोर कीजिएगा उतना ज़्यादा उस चैप्टर का पूरा कंसेप्ट समझ में आएगा। कंसेप्ट से बाहर कुछ नहीं होता, फॉर्मूला भी कंसेप्ट से पैदा होता है। मैं कहता हूँ दूसरे लोग मदद करते हैं, टीचर, इंस्टीट्यूट, वेबसाइट, स्कूल, तो ठीक है, पढ़ने की रफ्तार तेज होती है, टाइम सेव होता है, बात सही है, लेकिन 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 ठीक है, उनकी मदद से हम छः महीने में पास, पास करते हैं, उनकी मदद के बिना हम आठ नौ महीने में पास करेंगे, बस इतना ही फ़र्क पड़ता है। बिना किसी मदद के एक स्टूडेंट, चाहे वो मिडिल स्कूल हो, हाई स्कूल हो, कॉलेज हो या Competitive exams हो, आसानी से पास कर सकता है सेल्फ स्टडी से, बिना किसी मदद के। पहले का ज़माना कुछ और था जब मटेरियल उपलब्ध नहीं थे, अब ऑनलाइन सब कुछ उपलब्ध है, सब कुछ उपलब्ध है। पहले एक टीचर से आप पढ़ते थे जो लोकलाइज्ड होते थे, अच्छे टीचर अच्छे अलग होते थे। अब तो अच्छे टीचर पूरे देश और पूरी दुनिया के लिए, सबके लिए अवेलेबल है। इसीलिए अब दुनिया सिमट गई है, कहीं भी गांव में रहने वाला बच्चा आसानी से तैयारी कर सकता है, बस थोड़ी मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, पैसा भी खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं। मुझे उम्मीद है कि लर्न मैथमेटिक्स विदाउट स्ट्रेस इस वीडियो से आपका मैथमेटिक्स से जो डर होगा वो भागा होगा, कॉन्फिडेंस आया होगा और आप सेल्फ स्टडी अपने बल पर maths पढ़ सकते हैं और किसी भी एग्जाम को पास कर सकते हैं, ये विश्वास आपके अंदर आ गया होगा। Okay, all the best, bye.